बोक्स ओफिस पर इन दिनों साउथ और बोलिवुड फिल्मों के बीच दर्शकों को लुभाने की जंग छिड़ी हुई है वहीं हाल ही में साउथ के इस्टार किच्चा सुधीप के राष्टर भाषा हिंदी पर दिये गए बयान पर बहस शुरू हो गई है केजीफ चैप्टर टू की जबरदस्त सफलता के बाद किच्चा सुधीप ने कहा था कि हिंदी अब राष्टर भाषा नहीं है इसी बयान पर बवाल खड़ा हो गया था अब इस पर बोलिवुड सूपरिश्टार अजय देवगन ने प्रतिकरिया दी है उन्होंने मामले में सोशल मीडिया पर अपने विचार साजा किये है केजीफ चैप्टर टू की सक्सेस के बाद किच्चा सुधीप ने ऐसा बयान दिया था जिससे विवात खड़ा हो गया था इस पर सूपरिश्टार अजय देवगन ने ट्वीट कर सुधीप से एक सवाल पूछा है ट्वीट में अजय ने सुधीप को टैग करते हुए पूछा है कि अगर हिंदी अब राष्टर भाषा नहीं है तो उनकी मात्र भाषा की फिल्मों को हिंदी में डब क्यों किया जाता है हिंदी हमारी मात्र भाषा राष्टर भाषा थी और हमेशा रहेगी जन गन मन अजय ने किच्चा सुधीप को उनके बयान का जवाब हिंदी में ही लिख कर दिया अजय देवगन के जवाब पर किच्चा सुधीप ने कमेंट कर सफाई देते हुए लिखा सर जिस कंटेक्स्ट में मैंने वह बात कही मुझे लगता है कि मेरी उस बात को बहुत अलग तरीके से पेश किया गया है Bureau Report यान टीवी